डूलो पैर्ण्स वेलकुम तू माई चैनल कैसे आप सब उमीद है आप सब इलकुल ठीक हूंगी तो फैंट्स अब बाज़े सुभार के शारी तस और मैं बेल्कुल वेड़ी हूं और मैं कहीं जा रहे हूं कहां जा रहे हूं तो आज मैं जारी हूँ अपनी बेटी के स्कूल, स्कूल जारी हूँ आज उसका है रिजर्ट, तो रिजर्ट लाने जाना है मुझे और एक और भी काम है, तो चलती हूँ स्कूल और यहाँ पे मेरे बच्चे भी बैठे वे हैं, दर्टो को बबू, तो मैं आज इनको छोड़ जोड़ के जा रहे हूँ, क्योंकि धूब बहुत है, तो इनको ले जाना पॉसे बन ले हैं, यह रह लेंगे, तो चलिए, मैं चलती हूँ, उसके बाद आप लोगे से बाते करूँ, तो फ्रेंड्स, मैं रिजर्ट ले ली हूँ, और कुछ और वे समान मुझे लेना है, तो तो उन वागेरा भी मुझे लेना था, जो उन मैंने बनाने के लिए दिया था, तो उन उस पे कम पड़ गई, तो वो भी लेना है, और यह देखी रिजर्ट, तो बस रिजर्ट लेती हूँ, और उसके बाद पिर आपको चलिए, मैं दिखाती हूँ, घर जा करके, तो आप वगरा नहीं टीचर ने दिखाया तो पता नहीं क्या, तो बस रही है रिजर्ट और बस अब मैं चलती हूँ, किचन में आई हूँ, सबजी बनारी हूँ मैं आलू और सुटी की, तो रेसिपी नहीं बस जयत कुरूँ, क्योंकि सबजी तो सभी बनाना जानते हैं, बस आपक अपनी, तो यह हमारे दुपहर का खाना, तो बस में इस पर पाने डाल दूँगी, और अभी यह जो थोड़ी मोटी वली सुटी रहते हैं, तो वो खाने में ज्यादा टेस्टी लगती है, तो बस मेरा सबजी जो है, पाने डाल के मैं इसको अच्छी से त्यार कर दूँगी और मैं इना सारे काम करके गई थी घर, तो मैंना तो ऐसे भी सुभाही में सारा काम हो जाता है, उसके बाद फिर बच्छों को देखना समालना होता है, तो बस यह दे हैं मेरे सबजी बिलकुल, बस बाच मियो टॉर लगेगी, तो मेरे सबजी बिलकुल रेडी हो जाएगी, और यहां पर मैंने ताल दिया है धनिया पत्ती, तो बस आप लोग बताएगा कि आप लोग को सुट्टी पसंद है, यानि मुझे तो सुट्टी बहुत पसंद है, यह देखिए मेरे सबजी बिलकुल बन चुकी है, तो मैं इसको थोड़ा सब खिक होगा, तो इसको तार दो यहां पर मैं आईंग चाची को उन देने के लिए, तो चाची ने उन दिया, और यह जो नीचे लटकने वाला होता है, वह बनाना था तो उससी के लिए उन घट गया था, कम हो गया था उन, तो बस यह चाची जो फिर से बनाना स्टार्ट कर दी है, तो बस वह बना रही है, और ये देखे ये बिल्कुल बन करके रेडी हो चुका और यदि कितना सुन्दर लग रहा है तो बहुत बहुत ही जल्दी चाची ने बना दिया और कितना प्यारा लग रहा है सचे बहुत अच्छा लग रहा है ये देखने में मुझे तो सच बोजे बहुत अच्छा लगा य समय है और मैं आ गई हूँ छत पर ता आप लोगों बाबू लोगे अपने बच्चों के बाल में बान दूँगी और आप लोगों से बाते भी करूँगी तो आज मैं बाते करूँगी आज के समय के बारे में आज के समय में इतना बतलावा गया है कि कोई किसी पर भरूसा कर ही लेकिन अज सज में प्यार जैसे लगता है कहीं खो गया है, कोई किसी किसे प्यार नहीं करता है, सब पैसे के पीछे भागने लगे, रिस्तों की तो जैसे कोई एहमियती नहीं है, लोग ऐसे हो गया है कि लोग अपने मा बाप को भी नहीं पूछते हैं, फिर बाकी रिस्ते त तो बहुत बस नाम के लिए ही रह गया है इसलिए आजकल लोग प्यार भी करते हैं तो इसलिए प्यार कम दिखावा जादा होता है वो भी सिर्फ अपने मतलब के लिए इसलिए आज हर कोई अपनी पहचान चाहता है क्यूंकि जिसके पास, क्यूंकि लोग समझी चुके हैं कि इस दुनिया मेन कोई किसी का नहीं होता खुद पर भरोसा और अपने आत्मरक्था के भावना है तो ये दुनिया आपके लिए है नहीं तो फिर आप इस दुनिया के से अलग हो जाते इसलिए इनसान सबसे पहले अपनी गदर करता है इनसान अपने आपको हैमियत देता है क्योंकि अगर आप अपने आपको हैमियत नहीं देते हो अपने आपके दुख को दुख नहीं समझते हो तो फिर ये दुनिया आपके दुख को नहीं समझेगी तो इसलिए सबसे पहले हमें अपने दुख को खुद ही समझना चाहिए अगर आप बिमार है आप उस पे काम करते जा रहे हो करते जा रहे हो तो कोई नहीं जानेगा कि आप बिमार हो क्योंकि आप बिमार हो कि आप करम कर रहे हो तो इसलिए अगर आप बिमार हो तो आपको दिखाना पड़ता है कि आप बिमार हो वरना ये दुनिया पूछती भी नहीं है चाहिए दुनिया छोड़ी अपने ही लोग नहीं पूछते दुनिया तो बहुत दूर क्या होते हैं इसलिए अपनी कदर हमें बहुत करने चाहिए अपने हक के लिए हमें लड़ना चाहिए। क्योंकि अगर हम अपने लिए नहीं आवाज उठाते हैं। तो ये दुनिया हमें कमजूर समझ लेती है। जिनके पास पैसा है, उनकी इतनी वाहवाहि है की मत पुछे। और जिनके पास पैसा नहीं है तो उनको लोग पता नहीं क्या समझते हैं मैं तो ये समझ नहीं पाती कि जिनके पास पैसे हैं क्या वो किसी को आके पूछ लेते हैं या फिर किसी को कुछ आके कर देते हैं प्र भी यह दुनिया बस पैसे जिनके पशके बिना बुलाये पहुंच जाएंगे और पैसे हैं उन्हें तो कोई पूछता ही नहीं हैं तो बस यहीं था मेरा आज का आप लोगों से मैंने बाते श conex वी बचों परण दिया चलिए बचे मेरे खेल रहे हैं तूफ आजी का यही था मेरे व्लोग और मैंने व्लोग में आप लोगों से बाते हैं और अजये हैं तो मैं आई थी च्छत पे दूश्छत पे बहुत भावाज तो और हमारी घरमे नाइट कर जाती है तो इस च्छत पे आना होता है वरना क्योंकि नीचे रहेंगे तो बहुत ज्यादा ही नीचे गर्मी लगती है क्योंकि गर्मी का मौत हमा गया तो एक मिनट भी नीचे नहीं पेड़ वागरा है तो इसका अच्छी हवा चलती है तो बस आज का यही था मेरा ब्लॉग आई हूप आपको को मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो दिके पेड़ के पास इतना अच्छा लगा है तो चलिए मिलूँगी अपने नेस्ट ब्लॉग के साथ और हाँ अगर ब्लॉग अश्छा लगा ब्लॉग के साथ इतना लगाँ और है तो ।